जय हिंद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि share market में दस हजार रुपये एक बार लगाकर नए लोग भी share market से करोड़ों रुपए कैसे बना सकते हैं। अब दोस्तों, आपका इस पर सवाल हो सकता है कि नए लोगों के लिए तो भाई share market बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड जगह है, हो सकता है कि दस हजार रुपये से करोड़ों रुपए बनाना छोड़ो, हम अपना दस हजार रुपये भी गंवा सकते हैं। और अगर आप ऐसा सोच रहे हैं दोस्तों तो सही सोच रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने share market में अपने पैसे गंवाए हैं यही सोचकर कि मैं इतना पैसा लगा दे रहा हूं और मुझे खूब पैसा मिल जाएगा, मेरा खूब पैसा बन जाएगा। लेकिन दोस्तों, आज की वीडियो में मैं जो बातें आपको बताना चाह रहा हूं या फिर इस वीडियो में जो बातें मैं बताऊंगा, उन बातों को ध्यान में रखकर अगर आप share market में निवेश करते हैं तो यकीनन दोस्तों बहुत ज़्यादा चांस है कि आप सिर्फ दस हजार रुपये हैं या फिर इसके आसपास का पैसा लगा करके share market से करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। और करोड़ों रुपए ही क्यों दोस्तों, इससे कहीं ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। बस आपको दो बातों का ध्यान रखना होगा, जिन बातों का जिक्र मैं इस वीडियो में करने वाला हूं। तो स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर अंसारी, चलिए पेश करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से जो बातें मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं या फिर जो भी बातें मैं आप सभी को समझाने जा रहा हूं, वो सारी बातें आप सभी को अच्छे से समझ में आए, इसके लिए मैं आज के इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं। और इस एग्जाम्पल में मैं चाइनीज बाम्बू ट्री के बारे में आपको बताना चाह रहा हूं। अब देखिए, मुझे यकीन है कि मेरे बहुत सारे व्यूअर्स चाइनीज बाम्बू ट्री के बारे में बहुत अच्छे से जान रहे होंगे। अब इस चाइनीज बाम्बू ट्री के बारे में मैं क्यों एग्जाम्पल देना चाहता हूं, क्योंकि इस वीडियो का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत हद तक चाइनीज बाम्बू ट्री से मेल खाता है। तो अब हम इस बात को समझेंगे कि एक कोई व्यक्ति है जो दो तरह के ट्री लगाना चाहता है, एक है चाइनीज बाम्बू ट्री और दूसरा एक है नॉर्मल ट्री। जब वो व्यक्ति इन दोनों ट्री को लगा देता है और उसमें पानी देता है और उनको जो भी जरूरतें होती है उस ट्री को, सारी चीजें वो पूरा करता है। लेकिन देखता क्या है कि आठ दिन, पंद्रह दिन या महीने दिन के अंदर में जो सिंपल ट्री है वो जमीन से अच्छे तरह से बाहर आ गई है, लेकिन वो जो चाइनीज बाम्बू ट्री है वो अभी तक बाहर भी जमीन से नहीं आया है। और ठीक इसी तरह से एक महीने तो छोड़िए, एक साल बीत जाता है। अब जो नॉर्मल ट्री है वो अच्छा खासा बड़ा हो जाता है, एक इंसान के हाइट के बराबर पहुंच जाता है, लगभग पाँच छः फीट का हो जाता है। और वहीं पे चाइनीज बाम्बू ट्री अभी तक जमीन से बाहर भी नहीं निकला है। इस बात का भी संकेत नहीं है कि वो अब जमीन से बाहर भी निकलेगा कि नहीं। लेकिन इसी तरह से समय बीतता जाता है, वो व्यक्ति दोनों की सेवा बराबर करता है और इसी तरह से समय बीतते बीतते पांच साल का समय बीत जाता है। अब पांच साल का समय जब बीत जाता है तो जो नॉर्मल ट्री होता है ना, वो एक बहुत बड़ा पेड़ बन गया होता है। लगभग उसकी हाइट जो है वो दस, बारह, पंद्रह फीट की हो गई है, एक बड़ा सा पेड़ में वो बदल गया है। और चाइनीज बाम्बू ट्री अभी भी नहीं निकला है। लेकिन दोस्तों, क्योंकि चाइनीज बाम्बू ट्री की फितरत है कि वो पांच साल के बाद ही जमीन से बाहर निकलता है, उसको जमीन से निकलने में ही सिर्फ पाँच साल का समय लग जाता है। लेकिन जब वो जमीन से बाहर निकलता है ना, तो जमीन से बाहर निकलकर सिर्फ उसको तीन महीने लगता है और इस तीन महीने के दौरान वो लगभग सौ फीट की हाइट पर पहुंच जाता है। लेकिन दोस्तों हमें समझना होगा कि ये जो चाइनीज बाम्बू ट्री है ना, इसकी फितरत ही यही है, वो पांच साल के बाद ही जमीन से निकलता है। लेकिन जब वो जमीन से निकलेगा ना दोस्तों, तो उसको पूरा ग्रोथ करने में सिर्फ तीन महीने का टाइम लगेगा। सिर्फ तीन महीने में एक नॉर्मल पेड़ से वो दस गुना बड़ा हाइट ले सकता है। सोचिए, तो यहाँ पे हमें क्या समझ में आया दोस्तों? यहाँ पे हमें ये समझ में आया कि जब भी हम किसी चीज को करते हैं ना, तो हमें वहां पे पेशेंस की जरूरत पड़ती है। अगर हमने उस चीज को अच्छे से किया है तो हमें अपने आप पर यकीन रखना होगा, हमें पेशेंस रखना होगा, इसका फल हमें जरूर मिलता है। और हर चीज अलग-अलग तरह से काम करती है। एक नॉर्मल ट्री को हमने देखा कि पांच साल में बहुत बड़ा पेड़ बन गया, लेकिन हमने जब चाइनीज बाम्बू ट्री को देखा तो उसे जमीन से निकलने में ही सिर्फ पांच साल का समय लग गया। लेकिन जब वो पांच साल के बाद जमीन से निकला तो सिर्फ उसे तीन महीने का समय लगा पूरा ग्रोथ करने में। तो ठीक इसी तरह से दोस्तों Stock market होता है। Stock market में जब आप निवेश करते हैं तो आपको कई बार ऐसा लग सकता है कि अरे यार मैंने गलत जगह लगा दिया, मेरा पैसा डूब तो नहीं जाएगा, मेरा पैसा लॉस तो नहीं हो जाएगा। बहुत समय तक आपका पैसा जो है ना उसी एवरेज के आसपास में चलते रहेगा। यानी कि आपने सपोज कीजिए कोई share सौ रुपये में खरीदा तो सौ रुपये, पंचानवे रुपये, एक सौ पाँच रुपये, इस तरह का ही रेट में चलते रहेगा। लेकिन दोस्तों यकीन मानिए, अगर आपने अच्छे से रिसर्च करके अच्छा सा share चुना है तो सिर्फ दो तीन महीना या फिर छह महीना ही काफी है आपके पैसे को डबल या ट्रिपल होने में। जिस दिन वो बढ़ने लगेगा ना, उस दिन उसमें अपर पर अपर सर्किट लगेगा, किसी को खरीदने का भी मौका नहीं मिलेगा उस शेयर्स को। लगातार दस परसेंट और बीस परसेंट का सर्किट लगेगा। जिस दिन आपकी तरह लोग भी जानेंगे कि हाँ यार ये कंपनी अच्छी है, इसमें ग्रोथ हो सकता है, जब सारे लोग उसमें निवेश करने आएंगे ना, तो उस शेयर्स का भी रेट इसी तरह से बढ़ेगा। और आपने देखा होगा कि कई ऐसे शेयर्स हैं जो लंबे समय तक एक ही स्तर पर पड़े रहते हैं, लेकिन जब वो चलना शुरू करते हैं ना, तो सिर्फ दो महीने, तीन महीने या फिर छह महीने ही काफी होता है हमारे पैसे को डबल, ट्रिपल या चार गुना या छह गुना करने में। तो Stock market में जब भी आ रहे हैं दोस्तों, तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। अब देखिए दोस्तों, मैं पूरे दुनिया का एग्जाम्पल नहीं दूंगा। हम जानते हैं कि अमेरिका के एक निवेशक हैं जिनको हम वॉरेन बफे के नाम से जानते हैं, जो Stock market में निवेश करके आज दुनिया के सबसे रईस लोगों के बीच में शामिल है। मैं बात करूंगा इंडिया की। आप सभी जानते होंगे राकेश झुनझुनवाला को, जो अब हमारे बीच में नहीं रहे। उनकी पत्नी रेखा झुनझुनवाला, विजय केडिया, राधा कृष्ण दमानी, इस तरह के बहुत सारे नाम हैं जो Stock market में निवेश करके और खास करके इंडियन Stock market में निवेश करके आज बहुत बड़े रईस बने हुए हैं। यहाँ पे सिर्फ करोड़ों रुपए की बात नहीं है, उनके पास अरबों रुपए हैं।
इन सभी में मालूम कॉमन चीज क्या है? इन सभी में दो कॉमन चीजें हैं। एक सबसे पहला कॉमन चीज कि इन्होंने भी शुरुआत बहुत बड़े पैसे से नहीं की थी, इन्होंने भी शुरुआत बहुत ही छोटे पैसे से की थी। और दूसरा इनका कॉमन बात यह है कि ये अच्छे शेयर्स को चुनकर उस पर बने रहे, तब भी उस शेयर्स में निवेशित रहे, तब भी उस कंपनी में निवेशित रहे जब इनका पैसा लगभग आधे के बराबर हो गया था। Stock market में जब गिरावट आई थी, इनका वेल्थ आधे के बराबर हो गया था। लेकिन इनको यकीन था कि भाई हमने जिस कंपनी में निवेश किया है, जिस शेयर्स में निवेश किया है, वो कंपनी अच्छी है, आज नहीं तो कल वो बाउंस बैक करेगी, आज नहीं तो कल वो बहुत ही तेजी से ग्रो करेगी। उनको यकीन था, उनका रिसर्च कह रहा था और वाकई में वो स्टॉक्स अच्छे थे। आज देखिए नतीजा क्या है, हमारे देश के कुछ रईस लोगों में वो शामिल हैं और जब भी इंडियन Stock market की बात आती है तो इनकी बात जरूर आती है। तो दोस्तों देखिए, इन सारी बातों को जानकर समझकर हमें तो यही समझ में आया कि Stock market में ये मायने नहीं रखता है कि आप कितना पैसा ले करके Stock market में आ रहे हैं निवेश करने के लिए। ज्यादा मायने ये रखता है कि आप किस तरह के स्टॉक्स चुन रहे हैं और कितने समय तक निवेशित रहेंगे। क्योंकि अभी हमने जो एग्जाम्पल देखा, उस एग्जाम्पल में हमने यही देखा कि ये सारे लोग बहुत ही कम पैसे से शुरुआत किए हैं, लेकिन इनमें पेशेंस बहुत अच्छा था, पेशेंस बहुत ज़्यादा था। इनको यकीन था कि हमने जिस कंपनी में निवेश किया है वो कंपनी अच्छी है, इसलिए आज वो इतने बड़े रईस बन पाए। तो दोस्तों मैं भी आपसे यही कहना चाहता हूं कि अगर आप सिर्फ दस हजार रुपये लगाकर निवेश करते हैं ना, और अगर वाकई में आपने अच्छी कंपनी ढूंढ ली है और आप पेशेंस से उसमें निवेशित रहेंगे तो ये करोड़ों रुपए नहीं दोस्तों, आपको अरबों रुपए भी बन सकते हैं Stock market से। और हमारे सामने एग्जाम्पल है, ऐसा नहीं है कि हम कहीं दूसरे जगह की कहावतें बता रहे हैं कि भाई ऐसा हो सकता है, होगा कि नहीं, हुआ है भाई, देख लो, हमारे सामने एग्जाम्पल है जो Stock market में बहुत कम पैसा लगाकर आज इतने बड़े वेल्दी बन चुके हैं। और दोस्तों यकीन कीजिए, हम लोग भी invest करने के राह पर चल रहे हैं, हम लोग भी अमीर बनने के राह पर चल रहे हैं। और दोस्तों आगे आने वाली वीडियो में मुझे कौन से वो शेयर्स पसंद है, किस शेयर्स में निवेश करना चाहिए और मैं किस शेयर्स में निवेश कर रहा हूँ, वो सारी चीज़ें आप सभी को बताऊंगा। मैं कोई भी चीज़ें सीक्रेट नहीं रखूंगा दोस्तों, अपने सारे व्यूवर्स से मैं किस कंपनी में निवेश कर रहा हूं, किससे एग्जिट कर रहा हूं, किसमें एंट्री कर रहा हूं, सारी चीज़ें हम लोगों के बीच में ट्रांसपेरेंट रहेगी। बस मैं रिक्वेस्ट आपसे यही करूंगा कि अगर आप अमीर बनने के राह में मेरे साथ में चलना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जब जब वीडियो आए, जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आए, उन सारी वीडियो को आप देखकर आप भी इन्वेस्टमेंट की अच्छी डिसीजन ले सकें। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच में भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, ताकि वो भी अवेयर हो पाए, वो भी मुझसे जुड़ करके इन्वेस्टमेंट की जर्नी को कंटिन्यू कर सके। और इस वीडियो के आखिर में बस आपसे इतना ही कहूंगा कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा किसी और इसी तरह की वीडियो में, तब तक के लिए बाय।